नमस्कार, आप सभी का इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत बिहार राज्य के मधेपुरा जिला के पुलिस अधीक्षक द्वारा सूचना आयोग के आदेश के बावजूद भी दोषी लोक सूचना पदाधिकारी सह थाना अध्यक्ष रतवारा ओपी रामविलास चौधरी के खिलाफ आदेश पर भी उचित कार्रवाई नहीं की जा रही है, इसके बारे में जानेंगे। यदि आप लोगों के साथ भी इस तरह की बात होती है तो आप लोग भी इसकी शिकायत राज्य सूचना आयोग से कर सकते हैं। चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा एक लाइक कर लें तथा एक दूसरे को शेयर अवश्य करेंगे, जिससे यह वीडियो हर वरिष्ठ पदाधिकारी, मुख्यमंत्री एवं प्रधानमंत्री के कार्यालय तक पहुंच सके। आप लोग देखिए, मैं आप लोगों को राज्य सूचना आयोग का यह आदेश है, बात संख्या A double six five four oblique दो हज़ार इक्कीस से। यह मेरा नाम हुआ, यह बनाम में प्रथम अपीलीय पदाधिकारी सह पुलिस उप महानिरीक्षक कोसी क्षेत्र सहरसा एवं लोक सूचना पदाधिकारी सह थाना अध्यक्ष आलमनगर थाना मधेपुरा। इस वाद की सुनवाई मैंने वर्चुअल कोर्ट सिस्टम से की थी। सात दो दो हज़ार बाईस को ही यह आदेश पारित हुआ है। आज मैं आप लोगों को पूरा आदेश पढ़कर सुनाता हूँ। अपीलार्थी वीडियो लिंक के माध्यम से उपस्थित हैं। प्रतिवादी श्री उदय कुमार, लोक सूचना पदाधिकारी सह पुलिस अवर निरीक्षक सह थाना अध्यक्ष आलमनगर थाना मधेपुरा उपस्थित हैं। अपीलार्थी ने प्रपत्र क में सूचना की मांग अट्ठाईस दस दो हज़ार बीस को की थी और द्वितीय अपील बाईस दो दो हज़ार इक्कीस को दायर किया था। अभिलेख में प्रतिवादी का पत्रांक चालीस ऑब्लिक बाईस दिनांक तीस एक दो हज़ार बाईस उपलब्ध है, जिसके द्वारा अपीलार्थी को सूचना दी गई है। अपीलार्थी का यह कथन है कि उन्हें एक पत्र प्राप्त हुआ है जिनके द्वारा एफआईआर की प्रति दी गई है, परंतु वह भी अभी प्रमाणित नहीं है। अपीलार्थी का कथन है कि उसके द्वारा दायर वाद के कारण उसके विपक्षियों से पुलिस के मेल से उन पर ही एफआईआर दायर करवा दिया है। प्रतिवादी पूछने पर बताते हैं कि जिस वाद के संबंध में यह आवेदन दिया गया था उस पर आरोप पत्र समर्पित किया जा चुका है। जहां तक कांड इत्यादि के अनुसंधान का प्रश्न है उसकी प्रतियां वे नहीं दे पाते। उनका कहना है कि ये प्रतियां न्यायालय में समर्पित हैं, परंतु आरोप पत्र की प्रति उनके द्वारा प्रदान की जानी चाहिए थी। इसलिए प्रतिवादी लोक सूचना पदाधिकारी पुलिस अधीक्षक कार्यालय मधेपुरा को आदेश दिया जाता है कि प्राथमिकी की प्रति और आरोप पत्र की प्रति पुनः निबंधित डाक से अपीलार्थी को एक माह के अंदर उपलब्ध करा दे, अन्यथा अपीलार्थी इस संबंध में शिकायतवाद दायर कर सकते हैं।
सूचना को प्रदान करने में एक वर्ष दो माह का विलंब भी परिलक्षित होता है। इस विलंब के लिए दोषी श्री रामनिवास चौधरी तत्कालीन थाना अध्यक्ष रतवारा ओपी के विरुद्ध आवश्यक कार्रवाई किए जाने हेतु इसे पुलिस अधीक्षक मधेपुरा के संज्ञान में लाया जाए। इसी के साथ अपीलवाद समाप्त किया जाता है। यह आदेश पारित हो गया है। सात दो दो हज़ार बाईस को ही इसकी प्रतिलिपि तिरसठ पंचानवे ऑब्लिक राज्य सूचना आयोग दिनांक चार तीन दो हज़ार बाईस को ही पुलिस अधीक्षक के भी संज्ञान में दिया जा चुका है। इसके बावजूद भी पुलिस अधीक्षक मधेपुरा द्वारा दोषी थानाध्यक्ष श्री रामनिवास चौधरी तत्कालीन थानाध्यक्ष रतवारा ओपी के विरुद्ध उचित कार्रवाई नियमानुसार नहीं की जा रही है। इस संबंध में मैं आप लोगों को कुछ विशेष जानकारी देना चाहता हूं कि मैंने एफआईआर से संबंधित कुछ जानकारी मांगी थी। इसी कारण मुझ पर मेरे प्रतिपक्षीगण से मिलकर मुझ पर भी एफआईआर दर्ज करवा दी गई है, जिसकी शिकायत मैंने सूचना आयोग से भी किया था। अगर आप लोगों के साथ इस तरह की कोई घटना होती है तो आप लोग भी सूचना आयोग में शिकायत करें तथा इस वीडियो को इतना अधिक फैलाएं कि यह उच्च अधिकारी के पास भी पहुंचे तथा मुख्यमंत्री तथा प्रधानमंत्री कार्यालय में भी इसकी जानकारी हो सके, जिससे उनके संज्ञान में भी यह मामला हो सके। जय हिंद।